खाने ने 11 बजे शुरू होना है तो हम जब 9 बजे के लिखेंगे तो ये तो जूट हो जाएगा ना तो हमने लिखवाना क्या है? 11 बजे तो रहने गा बेटा अगर 11 बजे लिखवा है तो लोग आएंगे 1 बजे ये ओफिसर तो हमने देखा ओधिन दोती बनियान में घूम रहा था पाकिस्तानी फॉच तो ऐसी है और आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ हमारे एक दोस्त है उन्होंने उपना वाक्या सुनाया बड़ा जबरत वो जब आये तो उनकी शादी होने लगी तो उनने वली में का टाइम दिया कार्ड पे लिखवाया नव बजे और ये कहा कि नव बजे का मतलब नव बजे ही होता है तो घरवालों से पूछा खाना शुरू कब होगा तो उनके वालिद ने वालदा ने बताए कि बेटा खाना दिखा नौ बजे लेकिन शुरू 10 बजे 11 बजे होगा दस नहीं 2 घंटे लेट होगा 11 बजे खाना शुरू होगा उन्हें एक बेटा गर 11 बजे लिखवाएं तो लोग आएंगे एक बजे क्योंके 11 का मतलब लोग क्या समझते हैं कि फिर दो घंटेक 11 बज़े कोई भी नहीं आएगा तो उन्हें का नहीं फिर हम एक बज़े लिखवा लेते हैं तो वो इसमें वालदाइन से भी उनकी बहस बास ही हो रही है इसका दिमाँ खराब हो गया है लग रहा है कोई बुझे पूरे पूरे अलफास बढ़कर आये हैं तो यह भी क्या हो गए है पागल हो गए है तो यह बहस चलती रही चलती रही रही उनने का ठीक है प्र नौ बज़े लिक्वाओ लेकिन नौ बजब क्या है जो बज़े ही है नो बज़े ही है अब हुआ क्या ये टाइम के पाबंद है ना पाकिस्तान में टाइम के पाबंद है ये वाकिया बड़ा है वाकिया नहीं है ये मैं समझा रहूँ कि सिर्फ शादी में नहीं हर चीज में ऐसे हो रहा है दुनिया में काम्याबी के असूल जब दौड में जीतना है और वक्ती पाबंदी है तो आखरत में काम्याबी भी इसके बगएर नहीं हो सकती तो छोड़ दें ये सारी सलसले, कुछ भी नहीं मिलेगा तो उन्होंने क्या किया, कार्ड पे क्या लिखवाया, नौ बजे अब नौ बजे तो ब्यूटी पॉलन में दुलन गई है अच्छा वलीमा था, शादी हो चुकी थी वलीमा था अब दुलन जब ब्यूटी पॉलन में वो कह रहे नौ बजे जा रही है तो दुलन के बगएर तो न ये पहुंचेंगे ना ये पहुंचेंगे जैके जो नौ बजे तो दुलन को पहले तयार होना चाहीए था न been तयार करवाने वाली जो खावतीन है ये जो भी है उनके पहले वो क्यों लेट आई है उन्के गुस्सा हो रहे हैं तो पहुंच गए नौबे दूलन के बगएर अकेले पहुंच गए उन्होंने का घुसा कि मैं अभी से दूलन को ना अपने हिसाब से चलाओंगा ताकि आएंदा उसको ख्याल हो कि मैंने लेट तयार नहीं होना है कहीं भी तगरीब में दावत में जाते हैं तो एक दफा की त उनसे मैंने कहा कि खाना लगा दो खाना लगा उन्हेंने का साप क्या बात कर रहे हो कौन हो आप खाना कैसे लगेगा खाना तो अभी पकना शुरू हुआ है मैंने का भाई नौ वजे का टाइम दिया था खाना लगेगा खाना अभी लगेगा वो गुस्ता करने तुम कौन होते हो उन्हों दो मैं दूला हूँ अब दूला को सुन करना वो थोड़े से सट पठाए बाई इसने दमकियां दी बोला कि अभी जितनी जल्दी हो सके खाना लगा दो कोई आए या ना आए एक दफ़ा करना पड़ता है फिर कौम खुदी आदी हो जाती है फिर तो साथ इशार में बाद पहल गई ना तो खाना लगेगा लाजमी लगेगा अभी कहरें उनको इतना मैंने दबाव डाला और मैंने का मैं पैसे नहीं दूंगा और ये होगा वो अगा बार अलो जल्दी हरकत में आए खाना लगा दिया अकेले बढ़े नहीं दुटामियों खाना लगे लेकिन जैसे ही खाना लगता है या चिडियाओं ने या कवों ने पूरी कौम को पता चल गया कहीं न कहीं से एक भी SMS हो गया ना तो फिर लोग भागते हैं सिर्फ एक खाना ऐसी चीज़ है जिसको लोग कहते हैं कि यार ये बख से पहले मेरे पेट में उतर जाए नावतों में ऐसा होता है ना बादोंगे शादियों ने थराम से तोट टे हैं याली क्या बट जाओ लेट हो जाओ थोड़ा सा बही जा शादी बिया में जब खाना खुलता है तो कैसा मेजों की तरफ सब भागते हैं नहीं इकटे तो उसमें ये लियत कर ले कि मैं जैसे फजर की नमाज में लेट था जोर में लेट था और हर हर काम मेरा लेट हो रहा है तो आज में खाना भी थोड़ा सा लेट का हूँ है बैठे रहे हैं उसमें नहीं बैठते हैं हम लोग उसमें कोशी होती है सबसे पहले मैं जाओ तो जैसे ही कह रहे हैं वो उसकी खु होने दस जो भी टाइम था, जितनी देर में खाना तयार हुआ, जल्दी लिए उने किया, तो पहुंच गए सारे, अब पहुंच गए तो मैसेज बिर चल रहे हैं, अच्छा कहरें, मैंने अजीब मंज़र देखा, कि कुछ लोग बाहर खड़े हुए हैं, जो इन्वाइट नह हम सिर्फ ये तमाशा देखने के लिए आए हैं, कि आप अमरीगा से आए हो, और सुना हैं, कि आप वक्ते पाबंदो, तो हम देखें आपकी शादी में क्या हो रहा है, कैसे हो रही है, तो इन्ज्वाइट करने के लिए आए, इसे देखने के लिए, उसके बाद सब निश् को सबस्क्राइब कीजिए, इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए, अल्ला हाफिज, अल्ला निग्यपान.